Hello friends, welcome to Desi Tadka with Amita. तो फ्रेंड्स, आज मैं आपके लिए लेकर आई हूँ Authentic Rajasthani recipe, जो कि है sevtamatarkisabji की recipe. तो फ्रेंड्स, ये सब्ज़ी बहुत ही टेस्टी बनती है और जब हम रूटीन सब्ज़ी से बोर हो जाते हैं तो ये एक बहुत अच्छा ऑप्शन है और इसका टेस्ट जो है वो आप भूल नहीं पाएंगे। तो प्लीज़ फुल वीडियो ज़रूर देखिए और अगर अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब ना किया हो तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए। तो चलिए फटाफट से recipe स्टार्ट करते हैं। तो इसके लिए मैंने यहाँ पर एक कढ़ाई ले ली है और कढ़ाई को गैस पर रख दिया है और अब इसमें डालूँगी मैं दो टेबलस्पून घी। तो घी की जगह आप तेल भी ले सकते हैं सरसों का, लेकिन मैं प्रेफर करूँगी आप घी में बनाइए तो टेस्ट ज़्यादा अच्छा लगता है। इसको हम गर्म होने देंगे और जब घी गर्म हो जाएगा तब मैं इसमें डालूँगी वन टीस्पून राई, सरसों के दाने, और इसके बाद मैं इसमें डालूँगी वन टीस्पून जीरा। तो इन दोनों चीज़ों को हम क्रैकल होने देंगे और जब ये दोनों मसाले क्रैकल हो जाएंगे तब मैं इसमें ऐड करूँगी थ्री medium size की प्याज है ये, मैंने जिसको महीन महीन काट लिया है। तो अब इसको डालने के बाद हम इसको दो से तीन मिनट अच्छे से इसके अंदर रोस्ट कर लेंगे। और जब ये प्याज भुन जाएगी तब मैं इसमें डाल रही हूँ, ये मैंने सात से आठ लहसुन की कलियों को क्रश कर लिया है, नहीं तो आप मार्केट में जो लहसुन का पेस्ट मिलता है वो भी यूज़ कर सकते हैं, एक टीस्पून। तो अब इसको डालने के बाद हम एक से दो मिनट के लिए इसको अगेन भून लेंगे प्याज और लहसुन को। और इसके बाद मैं इसमें डाल रही हूँ ये फोर medium size के मैंने tomato कट कर लिए हैं छोटे-छोटे पीसेस में, तो इनको हम डाल देंगे। और इनको डालने के बाद अब मैं इसमें डाल रही हूँ दो हरी मिर्च कटी हुई। इसके बाद एक से दो इंच अदरक का टुकड़ा है कटा हुआ। और इसके बाद हम दूसरे मसाले ऐड करेंगे इसमें। तो सबसे पहले मैं इसमें डाल रही हूँ हाफ टी स्पून हल्दी पाउडर। इसके बाद हम डालेंगे वन टीस्पून लाल मिर्च पाउडर, रेगुलर वाला लाल मिर्च पाउडर है फ्रेंड्स ये। इसके बाद एक टीस्पून धनिया पाउडर और एक teaspoon garam masala powder. Friends, ये राजस्थानी sevtamatarkisabji है, थोड़ी स्पाइसी बनती है, थोड़ी तीखी बनती है। अगर आपको इतना तीखा पसंद नहीं है तो आप अपने अकॉर्डिंग मिर्च को कम कर सकते हैं, लेकिन I suggest कि ये थोड़ी सी स्पाइसी होती है तभी अच्छा लगता है। तो अब इसके बाद मैं इसमें दो टमाटर की मैंने प्यूरी बना ली थी वो ऐड करूँगी।
ये देखिए, दो टमाटर, दो medium size के टमाटर की मैंने प्यूरी ऐड बना दी थी, उसको मैं ऐड कर रही हूँ। अब फ्रेंड्स, हम ये ऐड करने का एक रीज़न ये है कि हमारी जो सब्ज़ी है उसका टेक्सचर थोड़ा सा क्रीमी भी आएगा और थोड़ा सा दरदरा जिसे कहते हैं, मतलब जो उसमें जो टमाटर के पीसेस हैं वो गल जाएँगे, लेकिन थोड़े से खड़ी सब्ज़ी हमारी रहेगी। तो इसको डालने के बाद मैंने तीन से चार मिनट के लिए सब्ज़ी को मीडियम टू लो फ्लेम पर कुक कर लिया था फ्रेंड्स। और अब इसमें मैं डाल रही हूँ एक टेबलस्पून मलाई, फ्रेश मलाई है ये। और मलाई डालने से होगा क्या, सब्ज़ी में एक रिच लुक और एक रिच टेस्ट आ जाएगा, थोड़ी क्रीमी हो जाएगी हमारी सब्ज़ी, इसलिए मैंने मलाई डाली है उसमें। तो इसको डालने के बाद हम अच्छे से मिक्स कर देंगे मलाई को सब्ज़ी के अंदर। और अगेन इसको ढक कर मैं पाँच से छः मिनट के लिए मीडियम टू लो फ्लेम पर कुक करूँगी। तो देखिए पाँच से छः मिनट हो चुके हैं, मलाई हमारी बिल्कुल डिज़ोल्व हो चुकी है, हल्का सा उसने घी भी छोड़ दिया है। तो अब इस समय पर मैं इसमें एक टेबलस्पून ये kasoori methi ऐड कर रही हूँ हाथ से क्रश करके। इसका फ्लेवर इसमें बहुत अच्छा आता है, इसलिए स्किप मत करिएगा। और एक टी टीस्पून ये है kashmiri lal mirch। इससे क्या है, कलर बहुत अच्छा आएगा सब्ज़ी का, इतनी तीखी नहीं होती है ये, लेकिन इससे कलर जो सब्ज़ी का है बहुत अच्छा आएगा। और इसके बाद है एक टीस्पून नमक। तो नमक क्योंकि जो हम सेव डालेंगे उसमें भी होता है, तो आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग डालिए। तो अब इन मसालों को हम मिक्स कर देंगे सब्ज़ी के अंदर। और इसमें मैं डाल रही हूँ वन कप पानी। तो वन cup water ऐड करने के बाद मैं इसको अगेन ढककर सात से आठ मिनट के लिए मीडियम टू लो फ्लेम पर कुक होने के लिए छोड़ दूँगी। अब ये देखिए सात से आठ मिनट हो चुके हैं, हमारी सब्ज़ी में बहुत प्यारा सा एक कलर आ गया है और सब्ज़ी की जो ग्रेवी है वो थोड़ी थिक हो गई है, टमाटर हैं वो भी गल गए हैं। ये देखिए। तो अब मैं फ्रेंड्स पूरी सब्ज़ी नहीं बना रही क्योंकि मेरे को पूरी सब्ज़ी की ज़रूरत नहीं है, तो मैं हाफ़ इसमें से जो ग्रेवी है वो निकाल कर रख दूँगी फ्रिज में। इसको ठंडा होने के बाद मैं फ्रिज में रख लूँगी और नेक्स्ट डे इसमें थोड़ा सा गर्म पानी डाल के और इसमें सेव डालकर इसे सर्व कर दूँगी। तो ये बहुत इजी है, एक दो दिन आप आराम से इसको ग्रेवी को रख सकते हैं, फ्रिज में चल जाती है। तो अब मैंने हाफ़ सब्ज़ी ग्रेवी निकाल दी और हाफ़ ग्रेवी मैंने रखी है क्योंकि मुझे इतनी ही की रिक्वायरमेंट है अभी। तो अब मैं इसमें डाल रही हूँ हाफ़ कप ये मोटे वाले सेब आते हैं, इसे ratlami सेब भी कहते हैं, लौंग के सेब भी कहते हैं कई जगह। तो अब मैं इसमें ये डालने के बाद मिक्स कर दूँगी इनको।
और थोड़ा सा धनिया इस पर स्प्रिंकल करूँगी और इसको भी मिक्स करने के बाद मैं इसको ढक कर एक से दो मिनट के लिए फिर से कुक करने के लिए छोड़ दूँगी। और फ्रेंड्स, अगर आपको इस समय पे सब्ज़ी थोड़ी थिक लग रही है तो आप उसमें थोड़ा सा पानी और ऐड कर सकते हैं। लेकिन इस समय पे सेब डालने के बाद आप पानी को गर्म करके उसमें ऐड करिए, क्योंकि अगर आप पानी डालकर उसको ज़्यादा कुक करेंगे तो सेब टूट सकते हैं, उसमें घुल सकते हैं, तो वो अच्छे नहीं लगेंगे खाते वक्त। तो अभी देखिए सब्ज़ी हमारी बिल्कुल रेडी है और इसे हम सर्व कर देते हैं। तो देखिए कितना प्यारा इसका कलर और टेक्सचर आया है और इस सब्ज़ी को आप रोटी, पराठे किसी के भी साथ इंजॉय कर सकते हैं। बहुत ही टेस्टी लगती है ये सब्ज़ी, आप ज़रूर बनाइए और ज़रूर इसको एंजॉय करिए। और इसको देखिए मैं थोड़ा सा ऊपर से हरे धनिया से गार्निश कर दूँगी। तो फ्रेंड्स, रेडी है हमारी बहुत ही टेस्टी, बहुत ही टेम्पटिंग राजस्थानी Authentic recipe, जो कि है सेव टमाटर की रेसिपी। तो फ्रेंड्स, ये रेसिपी आपको कैसी लगी ज़रूर मुझे कमेंट करके बताइए और अगर पसंद आई हो तो अपने फ्रेंड्स और फैमिली मेम्बर्स के साथ ज़रूर शेयर करिए। Thanks for watching.